सभी विद्यार्थियों को नमस्ते। विद्यार्थियों, आज हम इस वीडियो के अंतर्गत NIOS कक्षा 10 में जो मनोविज्ञान विषय है उसका चैप्टर नंबर 16 पढ़ेंगे। तो ये जो वीडियो है वो राजस्थान स्टेट ओपन स्कूल में कक्षा 10 के जो भी विद्यार्थी हैं उनके लिए भी लाभदायक है, क्योंकि दोनों ही बोर्ड का सिलेबस एक जैसा है। तो पढ़ते हैं इस चैप्टर को। इससे पहले मैंने 15 चैप्टर पढ़ा दिए हैं मनोविज्ञान विषय के, तो आप इसी चैनल पर जो प्लेलिस्ट बनी हुई है psychology की, वहाँ पर जाके उन चैप्टर को पढ़ सकते हो। तो पार्ट नंबर 16 है सामाजिक और शैक्षिक समस्याएं। देखो, इस पार्ट में चीज़ें बता रखी है कि हमारे समाज में कुछ ऐसी शैक्षिक समस्याएं हैं, कुछ ऐसी सामाजिक समस्या है, जैसे कि गरीबी है, है ना। गरीबी के कारण कई गरीबी के कुछ कारण भी है और साथ में उन गरीबी की वजह से क्या-क्या परिणाम हमारे समाज में देखने को मिलते हैं। साथ ही शिक्षा के क्षेत्र के अंदर ये जो गरीबी है या फिर अन्य कई सामाजिक समस्याएं हैं वो कैसे प्रभावित करती है शिक्षा को, वो इस पाठ में बताया गया है। तो पढ़ते हैं इस पाठ को। व्यवस्था की कठिनाइयों के कारण जब समुदाय या समूह के उचित लक्ष्यों को प्राप्त करने में लोगों को जिन परिस्थितियों का सामना करना पड़ता है उन्हें सामाजिक समस्याएं कहते हैं। देखो, सामाजिक समस्याओं के अंतर्गत क्या आएगा कि व्यवस्थाओं को, यानी कि व्यवस्थाओं की कठिनाइयों के कारण कुछ व्यवस्था ऐसी है जो कठिनाई है, कठिन है उन व्यवस्था को करना, ठीक है, जिसकी वजह से समूह में हमारा समूह है, हमारा समाज है, कुछ अपने साधारण लक्ष्य को भी प्राप्त नहीं कर पाता, ठीक है, जिसकी वजह से उन लोगों को कुछ परिस्थितियों का सामना करना पड़ता है। वही क्या है, सामाजिक समस्याएं हैं। लोग प्रताड़ित होते हैं, वंचित परिस्थितियों में रहते हैं। लोग क्या होते हैं, प्रताड़ित होते हैं और वंचित परिस्थितियों में रहते हैं, अच्छी शिक्षा प्राप्त नहीं कर पाते, ईर्ष्या एवं भेदभाव का सामना करते हैं। ये सब सामाजिक समस्याओं के उदाहरण है। यानी अच्छी शिक्षा उनको नहीं मिल पाती है ना, अच्छा उनको खान पान नहीं मिल पाता है, अच्छा उनका रोजगार नहीं मिल पाता है, ठीक है, वो ईर्ष्या की भावना और भेदभाव की भावना से ग्रस्त रहते हैं, है ना। ऐसी कई समस्याओं का उनको सामना करना पड़ता है। तो यही हमारे समाज की समस्या है। इनके अलावा भी कई समाज में समस्याएं होती है। ये सब सामाजिक, आर्थिक, मनोवैज्ञानिक, ऐतिहासिक सहित कई पहलू हैं जिन्हें कई दृष्टिकोणों से समाधान के प्रयासों की आवश्यकता है। भारतीय समाज वैश्विक बदलाव के दौर से गुजर रहा है, यानी हमारे समाज में, भारतीय समाज में वैश्विक कुछ बदलाव भी हो रहे हैं। साथ ही साथ इस देश की एक बहुत पुरानी सांस्कृतिक विरासत भी है। देखो, हमारे देश में बहुत से बदलाव हुए हैं, चाहे हमारे रीति रिवाज में हो, हमारे ओढ़ने पहनने में हो, हमारे खाने पीने में हो, ठीक है, कुछ ना कुछ बदलाव हुए हैं। साथ में हमारे शिक्षा के क्षेत्र में भी बहुत हमारे बदलाव हुए हैं, हमारे रहन सहन का ढंग बदला है, लेकिन फिर भी हमारी संस्कृति जो है पुरानी विरासत को लेकर चल रही है। आज भी हमारे घर में हमारी जो पुरानी परंपरा है उनको हम मानते हैं, हमारी पुरानी संस्कृति है, हमारी पुरानी सभ्यता है, उनको हम स्वीकार करते हैं।
आज भारत वैश्विक स्तर पर एक मजबूत देश बनने की आशंका आकांक्षा रखता है। देखो आज जो भारत है वो क्या है, वैश्विक स्तर पर, वैश्विक स्तर का मतलब होता है पूरे विश्व के अंदर अगर देखा जाए तो भारत जो है वो एक मजबूत देश बनने की आकांक्षा रखता है। लेकिन इन सभी दबावों के कारण कई समस्याएं सामने आ रही है, जैसे अशिक्षा, सामाजिक तनाव और लैंगिक भेदभाव आदि जैसी कुछ मुख्य समस्याएं हैं। देखो वो वैश्विक स्तर पर स्तर पर मजबूत देश तो बनना चाहता है, लेकिन फिर भी समाज में कुछ ऐसी समस्या है जिसके कारण ये जो वैश्विक स्तर पर मजबूत बनने की जो जो आकांक्षा है वो भी सफल नहीं हो पा रही है। वो क्या कारण हो सकते हैं? अशिक्षा है हमारे समाज में, हमारे समाज में कुछ इस तरह के तनाव रहते हैं, लैंगिक भेदभाव यानी स्त्री और पुरुषों में भेदभाव किया जाता है, ठीक है। ऐसी कुछ मुख्य समस्याएं हैं जिनकी तरफ जब सरकार का ध्यान आकर्षित होता है, यानी कि पूरी गवर्नमेंट है, हमारा जो देश है, उनके जो लैंगिक भेदभाव को मिटाने में लग जाता है, समाज में कुछ तनाव को दूर करने में लगता है, अशिक्षा को दूर करने में लगता है, है ना, लोगों के लिए कई योजनाएं निकालता है, तो वो सारा ध्यान उधर चला जाता है, जिसकी वजह से जो वैश्विक स्तर पर मजबूत देश बनना चाहता है तो उसमें कहीं ना कहीं कटौती आती है। ये पाठ समाज में उपस्थित ऐसी ही कुछ महत्वपूर्ण सामाजिक समस्याओं के मनोवैज्ञानिक पहलुओं को समझने में सहायक सिद्ध होगा। अब ये पाठ हम पढ़ेंगे तो क्या-क्या वैश्विक समस्या है, कुछ कुछ सामाजिक समस्या है, उसके बारे में हम जानेंगे। अब देखो इस पाठ को पढ़ने के क्या उद्देश्य है। गरीबी, दहेज व नशे की लत जैसी महत्वपूर्ण समस्याओं के मनोवैज्ञानिक पहलुओं का वर्णन कर सकेंगे। इन समस्याओं के समाधान की विधियों पर चिंतन कर सकेंगे। यानी कि जो गरीबी है, दहेज प्रथा है, नशे की लत है जो आज युवाओं में हो चुकी है, है ना, उनके क्या कारण हैं, किसकी वजह से वो हो रहा है और उसके मनोवैज्ञानिक पहलू क्या है, इसके बारे में हम इस पाठ में जानेंगे। साथ ही इन समस्याओं के समाधान की कुछ विधियाँ हैं, कुछ तरीके हैं, उसके बारे में हम इस पाठ के अंतर्गत देखेंगे। बीच में स्कूल छोड़ देने, ठहराव एवं अप अपव्यय की चर्चा करने में सक्षम होंगे कि क्यों बच्चे बीच में स्कूल छोड़ देते हैं, क्यों वो स्कूल में ठहर नहीं पाते, लंबे समय तक स्कूल में बैठ के पढ़ाई नहीं कर पाते, उनके कई कारण हैं, उसके बारे में हम जानकारी प्राप्त करेंगे। अब पहला पॉइंट दे रखा है, सोलह पॉइंट है गरीबी। हमारे देश में बहुत से लोग गरीबी में जीते हैं। गरीबी किसी भी व्यक्ति तथा उनके परिवार की समान समानता, अन्य न्याय, गरिमा, स्वास्थ्य, आम जरूरतें, निजी सुरक्षा को निकार नकारती है। तो गरीबी क्या करती है कि जो व्यक्ति है उसकी जो महत्वपूर्ण मूलभूत ज़रूरतें हैं उसको भी पूरी नहीं कर पाती। जैसे कि समानता है तो गरीबी के कारण ऊंच नीच की भेदभावना हो जाती है, न्याय भी उनको अच्छे से नहीं मिल पाता है, है ना, उनको समाज में अच्छी इज्जत नहीं मिल पाती गरीबी के कारण। उनकी स्वास्थ्य संबंधी कई समस्याएं रहती है क्योंकि उनको अच्छा खान पान नहीं मिल पाता, वो कुपोषण के शिकार रहते हैं जिससे कई बीमारियों से ग्रसित हो जाते हैं। उनको कुछ निम्न स्तर का कार्य भी करना पड़ता है जहाँ पर उनकी कोई सुरक्षा ही नहीं होती है, ठीक है, उनकी जो आम ज़रूरतें हैं वो भी उनकी पूरी नहीं हो पाती, निजी रूप से उनको कोई सुरक्षा भी नहीं मिल पाती है। गरीबी मूल रूप से।
असमानताओं का परिणाम परिणाम स्वरूप होता है। तो गरीबी क्यों हो रही है? क्योंकि हमारे समाज में बहुत सी असमानताएं हैं जिसकी वजह से गरीबी हो रही है। गरीबी को विस्तृत वस्तुगत गरीबी की तरह परिभाषित किया जा सकता है, जिसमें मनुष्य जिसमें मुख्य रूप से साधनों की कमी होती है। जिसमें मुख्य रूप से क्या होती है? साधनों की कमी, जैसे आर्थिक साधनों की कमी, जिसके कारण जीवन के समुचित स्तर को प्राप्त करना कठिन होता है। कुछ आर्थिक स्तर है जिसकी कमी है, यानी धन संबंधी कुछ कमियां हैं, है ना, जिसकी वजह से उनका जो समुचित जीवन स्तर है वो प्राप्त नहीं कर पाते हैं। इसलिए कहा जा सकता है कि गरीबी जनसंख्या को दो भागों में बांटती है। अब देखो गरीबी क्या करती है, हमारे भारत की जनसंख्या को दो भागों में बांटती है। एक तो वो व्यक्ति जो अपना जीवन समुचित स्तर से अपने जीवन स्तर जी पा रहे हैं, अच्छे तरीके से अपने जीवन को जीते, एक वो जिनको मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं हो पाती। तो कैसे बांटती है वो कि एक वह जो समुचित जीवन स्तर पर जीने में सफल है, दूसरे वह जो ऐसा जीवन नहीं जी पाते, यानी जिनकी छोटी छोटी मूलभूत आवश्यकताएं होती है जैसे रोटी कपड़ा मकान, वो भी उनकी जरूरतें पूरी नहीं हो पाती है। व्यक्तिगत अनुभव व विचारों पर आधारित गरीबी वह होती है जो किसी व्यक्ति द्वारा अनुभव की जाती है या की गई है गई होती है। यानी व्यक्तिगत अनुभव व विचारों पर आधारित गरीबी वह होती है जो किसी व्यक्ति द्वारा अनुभव की गई होती है या वह व्यक्ति विशेष का प्रत्यक्ष ज्ञान होता है। यानी कोई व्यक्ति विशेष की जो अनुभव के आधार पर, उनके विचारों के आधार पर उन्होंने गरीबी महसूस की है तो वो व्यक्तिगत गरीबी के अंतर्गत आएगी। ठीक है, जो उन्होंने प्रत्यक्ष रूप से उसका ज्ञान हासिल किया, यानी प्रत्यक्ष रूप से उन्होंने गरीबी को देखा है या झेला है। वंचना की स्थिति वह होती है जहां आम जनता की ही तरह विशेष अवसरों पर अधिकारियों की कमी होती है, जिसका अर्थ है कि किसी भी व्यक्ति के जीवन जीने की बुनियादी आवश्यकताओं की कमी होना। यह वातावरण की अनुपस्थित अनुपयुक्त स्थिति, दरिद्र अनुभव तथा सामाजिक रूप से वंचित वर्गों के लक्षणों का रूप ले सकते हैं। अब देखो आपको एक पिक्चर दिखाई गई है कि कैसे, जैसे कि बस्ती बता रखी है, है ना, कोई स्लम एरिया बता रखा है, किस तरह से लोग वहाँ रहते हैं, तीन टप्पर का उनका मकान है, है ना, अच्छे से रहने की व्यवस्था भी नहीं है, बहुत ज़्यादा अस्वस्थता ऐसी जगहों पर फैली रहती है, है ना, बहुत कम रहने की उनके लिए जगह होती है। तो ये गरीबी का ही एक रूप है। अब यह गरीबी के कारण व परिणाम, कि गरीबी के क्या कारण होते हैं, उसके क्या परिणाम निकलते हैं। गरीबी को कारण के साथ परिणाम के रूप में समझने की आवश्यकता है। गरीबी के कई कारण होते हैं और उनसे कई अन्य समस्याएं जन्म लेती हैं। गरीबी का एक महत्वपूर्ण पहलू अभाव है। गरीबी का महत्वपूर्ण पहलू है क्या है? अभाव। यानी लोगों में अभाव है, अभावों की मतलब अभाव की वजह से उनकी मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं हो पाती, या तो उनके पास अच्छा रोजगार नहीं है, उनके पास अच्छी शिक्षा नहीं है, ठीक है, जिसकी वजह से अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति वो नहीं कर पाते। अभाव अर्थात अवसर की कमी। देखो एक तो उनके पास अवसर की कमी है, यानी उनको मौके ही नहीं मिल पाते कि वो आगे बढ़े, शिक्षा प्राप्त करें, तो अवसर की कमी है। संसाधनों की कमी है, उनके पास कुछ संसाधन भी नहीं है। दुर्बल आर्थिक स्थिति है, यानी आर्थिक स्थिति भी उनकी क्या है, कमजोर है।
उपलब्ध संसाधनों की कम उपयोगिता है, यानी जो भी उपलब्ध उनके पास संसाधन है उनकी उपयोगिता भी बहुत कम है, यानी उनका उपयोग बहुत कम है आदि। शिक्षा और रोजगार एक दूसरे से संबंधित है। देखो शिक्षा और रोजगार क्या है, एक दूसरे से संबंधित, यानी अच्छी शिक्षा प्राप्त करेंगे तो अच्छा रोजगार प्राप्त होगा, लेकिन गरीबी स्थिति के कारण वो अच्छा शिक्षा भी नहीं दे पाते। शिक्षा क्यों प्रभावित होती है? क्योंकि गरीबी स्थिति के कारण वो अपने बच्चों को स्कूल नहीं भेज पाते, क्योंकि अपने बच्चों को भी वो कोई ना कोई छोटे मोटे काम में लगा देते हैं, जिससे वो बच्चे भी क्या होते हैं, शिक्षा से वंचित हो जाते हैं। शिक्षा और रोजगार एक दूसरे से संबंधित हैं, जो कम अवसरों से अधिक लाभप्रद करने के लिए नियोजित है। गरीबी के कई परिणाम हैं जो व्यक्तियों पर पड़ने वाले शारीरिक व मनोवैज्ञानिक प्रभावों को लेकर आपस में संचार करते हैं। आइए हम गरीबी के कुछ प्रमुख परिणामों की जांच करें। पहला है कुपोषण और विकास। कुपोषण विकास के कारण भी गरीबी होती है। कुपोषण शारीरिक और मानसिक विकास दोनों को प्रभावित करता है। संतुलित भोजन बच्चे को सक्रिय और खुश रखने में सहायता करता है। देखो संतुलित जो भोजन है वो बच्चों को खुश रखने में, सक्रिय रखने में और उनको क्या करता है, वो सहायता करता है। और उसका मानसिक विकास और शारीरिक विकास भी अच्छे से होता है अगर उसको अच्छा पोषण और संतुलित आहार उसको मिले। लेकिन अगर उसको संतुलित आहार नहीं मिल पाता तो बच्चे का नहीं तो है ना सक्रिय विकास हो पाएगा, नहीं वो खुश रह पाएगा, नहीं उसका शारीरिक विकास होगा, नहीं उसका मानसिक विकास होगा, तो, तो हर क्षेत्र में पिछड़ जाएगा वो। कुपोषण एवं सामाजिक दरिद्रता ये दो ऐसे प्रमुख कारण हैं जो मानसिक पिछड़ापन उत्पन्न करते हैं। गरीब परिवारों के बच्चे अपना जीवन सीमित भोजन, व्यापक संक्रमण, कमजोर स्वास्थ्य, अपर्याप्त प्रेरणा तथा माता-पिता में शिक्षा व जागरूकता की कमी के साथ आरंभ करते हैं। तो यही होता है, जो गरीब परिवार होते हैं उनके बच्चे जो उनको सीमित भोजन मिलता है, भोजन भी अच्छा नहीं मिल पाता, ठीक है, साथ में व्यापक संक्रमण भी होता है, उनको वो जागरूक नहीं होते सफाई के प्रति, या फिर उनकी ऐसी घर में रहने की ऐसी अच्छी व्यवस्था नहीं हो पाती है, है ना। जैसे कि अभी हमने बस्ती एक स्लम एरिया का पिक्चर देखा था, ठीक है, जैसे इस अब देखो कितना यहाँ पर कंजस्टेड एरिया है, है ना, तो वहाँ पर अपने आप ही बीमारियाँ उत्पन्न होगी, क्योंकि गंदगी वगैरह रहेगी तो क्या होगी, बीमारियाँ उत्पन्न होगी। तो अस्वस्थ क्या होती है, जो संक्रामक होते हैं, तो अस्वस्थ के क्या कारण व्यापक संक्रामक रोग, संक्रामक रोग यानी एक से दूसरे को फैलने वाले रोग वहाँ पर पनपते हैं, जो अस्वस्थ भोजन की वजह से या अस्वस्थ वायु की वजह से या अस्वस्थ जल की वजह से वो बीमारियाँ वहाँ पर उन बच्चों में फैलेगी, उन लोगों में फैलेगी। कमज़ोर स्वास्थ्य है तो बीमार रहेंगे, अच्छा भोजन नहीं मिलेगा, है ना, तो वो बच्चे क्या रहेंगे, उनका स्वास्थ्य भी कमज़ोर रहेगा। अपर्याप्त प्रेरणा यानी उनको कोई मोटिवेशन करने वाला नहीं है, उनको कोई प्रेरणा देने वाला भी नहीं होता, क्योंकि सभी एक जैसी कैटेगरी के लोग वो होते हैं। तथा माता पिता में शिक्षा व जागरूकता की कमी के साथ ही आरंभ होता है, तो माता पिता भी क्या होते हैं, अशिक्षित होते हैं, उनमें कोई जागरूकता नहीं होती, तो जब बच्चा जन्म लेता है तो उन्होंने ये सब चीज़ें वहीं पर ही देखी होती है, ठीक है, तो उनके उस बच्चे के साथ कोई अच्छे से कार्य ही नहीं हो पाता। अगला है सामाजिक सामाजिकरण पैटर्न।
गरीबी के आधार पर समाजीकरण के स्वरूप का विश्लेषण अपर्याप्त उत्तेजना, बहुत कम या शिक्षा का न होना, रोल मॉडल की कमी तथा समवयस्कों द्वारा सामाजिक व भावनात्मक समर्थन की कमी के रूप में किया जा सकता है। इन सभी पहलुओं की कमी के कारण बढ़ते बच्चे में के संज्ञानात्मक व भावात्मक विकास पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। देखो सामाजिक पैटर्न के अंदर क्या आएगा कि जो भी बच्चे हैं, ठीक है, उन बच्चों की जो सामाजिक रूप से उनको पर्याप्त रूप से उनको ना तो उत्तेजना मिल पाती है, ठीक है, ना उनको कोई मोटिवेशन मिल पाता है, ना उनको कोई अच्छी शिक्षा मिल पाती है, तो बहुत कम उनको शिक्षा मिलती है, ये शिक्षा न के बराबर भी होती है, ठीक है। उनका कोई रोल मॉडल नहीं होता। रोल मॉडल मतलब ये होता है कि ऐसा कोई व्यक्ति ज़िंदगी के अंदर होना चाहिए जिसको देखकर आप आगे बढ़ना चाहो, तो वो क्या होना रोल मॉडल कि हाँ वो व्यक्ति ऐसा है, ठीक है, तो मेरे को भी ऐसा ही बनना है। तो रोल मॉडल की कमी यानी अच्छे रोल मॉडल की कमी उनके जीवन में होती है। समवयस्कों द्वारा सामाजिक व भावनात्मक समर्थता की कमी, उनके जो समवयस्क होते हैं यानी उनके जो हम उम्र के जो बच्चे होते हैं वो या हम उम्र के जो भी लोग होते हैं वो सभी एक जैसी सोच समझ वाले होते हैं, वो अशिक्षित अजागरूक, ठीक है, तो इनकी क्या होती है उनमें कमी होती है। इन सभी पहलुओं की कमी के कारण बढ़ते बच्चे का जो संज्ञानात्मक यानी ज्ञानात्मक विकास भी नहीं हो पाता, ना ही उनका भावनात्मक विकास होता है, तो इस पर इनका प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। अगला है व्यक्तित्व का विकास। वंचित एवं गैर वंचित समूह के लिए व्यक्तित्व के विकास के कई अलग अलग संरूपों का सुझाव दिया गया है। गैर वंचित बच्चों की तुलना में अति वंचित बच्चों में स्नायु रोग और अंतर्मुखता की संभावना अधिक होती है। अभाव का संबंध सामाजिक कुसमायोजन, अपरिपक्वता एवं पलायन से भी है। साथ ही यह बच्चों को अपराध व बाहरी मौकाप्रस्त अभिव्यंजन अभिविन्यास की ओर अग्रसर करता है। देखो व्यक्तित्व विकास के अंदर भी कई तरीके से गरीबी बाधा उत्पन्न करती है, तो इस तरह के बच्चे क्या करते हैं, या तो स्नायु रोग यानी कि अपने शरीर संबंधी कई रोगों से पीड़ित हो जाते हैं, अंतर्मुखता की संभावना यानी कि वो किसी न किसी अपराध के अंदर वो शामिल होते हैं, किसी लोग अपराधी को देखकर, है ना, तो ये ज़्यादा पैसे कमाने के लिए या फिर कुछ लालच में आके वो गलत कार्य करने लग जाते हैं, ठीक है, और कुसमायोजित हो जाते हैं, यानी कुसमायोजित में वही है सारे अपराधी तत्व उसमें आ जाते हैं, ठीक है, हर तरह के अपराध करना, नशे वगैरह करना, है ना। तो आपने कई बार देखा होगा कि जो गरीबी स्थिति जहाँ पर होती है, इस तरह के लोग रहते हैं, उनके अंदर कई तरह की ऐसी गलत आदतें उनमें भी विकसित होती हैं। अपरिपक्वता भी होती है, यानी वो परिपक्व नहीं हो उससे पहले उनकी शादी वगैरह कर दी जाती है, ठीक है, छोटे छोटे बच्चों की, तो उसमें भी और साथ में अपरिपक्व हुए ही नहीं उससे पहले उनको काम लगा दिया जाता है, तो उसके आधार पर उनकी शिक्षा के ऊपर, उनके व्यक्तित्व के विकास के ऊपर कई तरह के प्रभाव पड़ते हैं। और वे बच्चे क्या होते हैं फिर ज़्यादा अपराध है, बाहरी मौका प्रश्न नहीं, बाहर उनको कोई मौका मिलता है, ठीक है, अच्छा पैसा कमाने का, कुछ गलत कार्य करके, तो उस कार्य में उस लालच की वजह से, गरीबी की वजह से वो लालच में आते हैं, उस कार्य को करने लगते हैं। अब है गरीबी के प्रत्यय को समझना। अब देखो ये कुछ क्रियाकलाप दे रखा है कि आप गरीबी के प्रत्यय को कैसे समझें। विभिन्न पृष्ठभूमि के लोगों से बात करें, मित्र, परिवार, पड़ोस, छात्र, कार्यरत कार्यरत व बेरोजगार व्यक्ति, झुग्गी झोपड़ियों में रहने वाले व अन्य, प्रत्येक व्यक्ति से गरीबी को परिभाषित करने और भारत में गरीबी के पांच मुख्य कारणों को सूचीबद्ध करने के लिए कहे तथा इस सूची में अपने उत्तर को भी मिलाए और पदत पदत्रों को सारणीबद्ध करें। जो भी आपको जो वहाँ से जो भी आंसर आपको प्राप्त हो गया उसको आप सारणीबद्ध करें।
आप लोगों द्वारा बताए गए कारणों की बारंबारता की गणना कर सकते हैं। यानी बारंबारता यानी किन किन लोगों ने एक जैसे कारण बताए हैं, कितने लोगों ने जो एक जैसे कारण बताए उसकी बारंबारता सारणी बना सकते हो। प्राप्त जानकारी की चर्चा अपने परिवार के साथ करें। जो भी जानकारी आपको इन लोगों से मिली है, झुग्गी झोपड़ी वाले लोगों से, कुछ छात्रों से, अड़ोस पड़ोस से, परिवार से, मित्रों से, कार्य कार्य करने वाले और कुछ बेरोजगार युवाओं से कि गरीबी का मुख्य कारण क्या है, क्यों गरीबी हो रही है, तो उसको आप एक सूचीबद्ध कर सकते हो। अगला है प्रोत्साहन का परिणाम। पुरस्कार और दंड का अनुभव किसी भी व्यक्ति के प्रेरक अभि अभिविन्यास का गठन करने में सहायक होता है, क्योंकि गरीबी उपलब्धि की आवश्यकताओं की कमी दूसरों पर निर्भर होने की आवश्यकता की ओर ले जाती है। गरीबी क्या करती है? उपलब्धि की आवश्यकता, यानी जहाँ भी हमें कुछ उपलब्ध होता है वो गरीब लोग उधर ही ज़्यादा भागते हैं, ठीक है, साथ में ही है ना दूसरों पर ये क्या होता है, निर्भर भी रहते हैं, तो इसकी ओर वो गरीबी उनको ले जाती है। अगला है मनोवैज्ञानिक हस्तक्षेप। गरीबी के कई कारण व परिणाम हैं जो व्यक्ति, समूह और समाज को प्रभावित करते हैं। मनोवैज्ञानिक इस विचार को मानते हैं कि मानव विकास को व्यक्ति के अनुभवों द्वारा आकार मिलता है। किसी व्यक्ति को सहायता करने का उद्देश्य है कि किसी वंचित व्यक्ति के संज्ञानात्मक, प्रेरक और व्यवहार कौशल का निर्माण व समर्थन। देखो, किसी व्यक्ति की आप गरीब व्यक्ति की सहायता करते हो तो उसको पैसे देके सहायता नहीं करनी, ठीक है। सहायता क्या करनी है कि उस वंचित व्यक्ति की संज्ञानात्मक विकास करो, यानी उसके ज्ञान के कौशल को बढ़ाओ, उसको कुछ अभिप्रेरित करो, मोटिवेशन करो, उसका व्यवहार कौशल का अच्छा निर्माण करो, तो उसको कुछ ना कुछ वो अपनी गरीबी को अपना आप दूर करेगा, क्योंकि उसको कुछ ना कुछ जो है ना अच्छा रोजगार प्राप्त मिलेगा, उसकी समझ अच्छी विकसित होगी और अपना आप में समर्थ बनेगा। इस प्रकार के मार्गदर्शन से समाज के प्रभावी कार्यकरण के लिए योग्यता के स्तर में वृद्धि होगी। मनोवैज्ञानिक हस्तक्षेप वंचित तथा अलाभान्वित की सहायता तो करते हैं। देखो, मनोवैज्ञानिक हस्तक्षेप हम करेंगे यानी कि उनको प्रेरणा देंगे, ठीक है, उनके साथ उनकी संज्ञानात्मक विकास करेंगे, यानी उनके ज्ञान के स्तर को बढ़ाएंगे, ठीक है, सोचने समझने की क्षमता बढ़ाएंगे, उनके कुछ व्यवहार कौशल को बढ़ाएंगे, उनके व्यक्तित्व के कौशल को बढ़ाएंगे, ठीक है। तो ये क्या करेंगे, ऐसे वंचित और अलाभान्वित की सहायता तो करते हैं, परंतु हमें निम्नलिखित पहलुओं को ध्यान में रखना आवश्यक है। सबसे पहले, निरंतर सहायता से मनोवैज्ञानिक निर्भरता तथा दूसरों पर निर्भरता की आदत बन जाती है। अगर हम उस व्यक्ति की देखो निरंतर किसी व्यक्ति की आप निरंतर सहायता करते हो तो वो क्या करता है, वो क्या करता है, फिर उसकी निर्भरता आप पे बढ़ेगी, ठीक है, और उसकी आदत बन जाएगी। ऐसी परिस्थितियों के अंतर्गत वंचित व्यक्ति आत्मनिर्भर नहीं बन पाएगा। दूसरा, मनोवैज्ञानिक हस्तक्षेप को तीन स्तरों में बांटा जा सकता है, व्यक्तिगत, सामुदायिक व सामाजिक स्तर। उदाहरण के लिए शिक्षा, सामाजिक नीति तथा आर्थिक सहायता तीनों के एक साथ बदलाव के दूरगामी प्रभाव हो सकते हैं। अगर ऐसे व्यक्ति को, गरीबी जो व्यक्ति है उनको शिक्षा किया दिया जाए, उनके लिए कुछ सामाजिक ऐसी योजनाएं नीतियाँ लेके आई जाए, उनको कुछ आर्थिक सहायता, कुछ छोटे मोटे रोजगार ऐसे कुछ प्रदान किया जाए, तो इनके परिणाम जो है अचानक नहीं निकलेंगे, लेकिन आने वाले समय में इनके परिणाम आपको दिखाई देंगे। सामुदायिक भागीदारी, प्रतिबद्धता व कार्यक्रमों के प्राप्त सफलता कार्य करने की इच्छा को जगाती है।
अब ये कुछ प्रश्न दे रखे हैं कि गरीबी खालिस्तान और खालिस्तान गरीबी के संदर्भ को परिभाषित करती है। तो देखो जो गरीबी है, गरीबी जो है वस्तुनिष्ठ और व्यक्तिनिष्ठ गरीबी के संदर्भ में परिभाषित किया जाता है। तो गरीबी को व्यक्तिनिष्ठ और, और वस्तुनिष्ठ गरीबी के संदर्भ में परिभाषित किया जा, किया गया है। दूसरा है वस्तुनिष्ठ गरीबी जो है संपत्ति की कमी है। वस्तुनिष्ठ गरीबी क्यों होती है? अगर किसी के पास संपत्ति की कमी है तो होगी। तीसरा है व्यक्तिपरक गरीबी जो है वो प्रत्यक्ष ज्ञान और अनुभव व्यक्ति द्वारा अनुभव को संदर्भित करता है, ये करती है। चौथा है आमतौर पर आम जनता के लिए उपलब्ध अवसरों और विशेषाधिकारों की कमी संज्ञानात्मक, प्रेरक वे व्यवहारिक। देखो इसमें आएगा चौथा, आमतौर पर आम जनता के लिए, ठीक है, उपलब्ध अवसरों और विशेषाधिकारियों की कमी क्या बताता है? ये वंचना को संदर्भित करती है। प्रश्न पाँच है, वंचित व्यक्ति का खाली स्थान और कौशल में प्रशिक्षण किया जाना चाहिए। तो वंचित व्यक्ति को किसमें प्रशिक्षण किया जाए? संज्ञानात्मक जो भी हमने पढ़ा है, प्रेरक है और जो व्यवहारिक कौशल में प्रशिक्षण किया प्रशिक्षित किया जाना आवश्यक है। छठा है, गरीबी के लिए मनोवैज्ञानिक हस्तक्षेप का व्यक्तिगत, सामुदायिक और सामाजिक स्तर पर काम करना चाहिए। तो ये इसके आंसर है। अगला है अन्य सामाजिक समस्याएं। तो अन्य सामाजिक समस्याएं जी होती है जो गरीबी की वजह से उत्पन्न होती है। पहला है नशे की लत। देखो नशीली दवाइयों की लत एक पुरानी समस्या है, क्योंकि इस सत्य के बावजूद कि नशीली दवा उसके लिए हानिकारक है, व्यक्ति उसकी खोज एवं निर्भरता के लिए तत्पर रहता है। लोग जानते हैं कि नशीली दवा क्या है, उसके शरीर के लिए हानिकारक है, लेकिन फिर भी उसका सेवन करते हैं, उसकी नई नई नशीली पदार्थों का खोजबीन वो करते रहते हैं। प्राय ये जानना कठिन होता है कि लोग नशे के आदी क्यों हैं। ये हो सकता है कि जोखिम वाले कारकों के संयोजन जैसे व्यक्तिगत शारीरिक संरचना, सामाजिक आर्थिक स्तर यानी समाज आर्थिक स्तर हो गया जिसको सामाजिक आर्थिक स्तर कह सकते हैं, साथियों का दबाव यानी उनके जो ऐसे उनके साथी हैं, ठीक है, जो नशे नशा करता है तो वो अपने साथी को नशे के लिए दबाव बनाते हैं, ठीक है, तो एक बार नशा करने के बाद फिर उनको नशे के आदी हो जाते हैं। तो साथियों का दबाव, तनाव, अच्छे परिवेश की कमी, रोल मॉडल या उम्र आदि के कारण ऐसा होता है। तो पूछा जाए कि नशे की लत का मुख्य कारण क्या है, तो ये आप कारण डाल सकते हो, ठीक है। एक व्यक्ति के जीवन में अनुवांशिक और पर्यावरणीय कारक विकासात्मक तथा परिपक्वता की अवस्थाओं के अंतर्क्रिया करते हैं। जितनी जल्दी कोई व्यक्ति इन दवा इन दवाओं का आदी बनता है, यानी ये नशीली पदार्थों का आदी बनता है, ये लत उतनी ही जटिल होती जाती है। किशोर अवस्था में ये एक आम समस्या या चुनौती होती है। देखो किशोर अवस्था के बालक जो है इस समस्या से जो है ज़्यादा वो फंसते ही समस्या में। ये तो आम समस्या किशोरों में हम देखते हैं कि वो अलग अलग तरह के नशे के आदी हो जाते हैं। जब नए प्रयोग के लिए साथियों का दबाव होता है, नशे की इस लत का सीधा संबंध अप, अपराध एवं एच अपराध व एच I V एवं एड्स से है। शारीरिक तथा मानसिक स्वास्थ्य पर भी इनका सीधा प्रभाव पड़ता है। देखो, एक नशे की लत से कई तरह की जो है बीमारियाँ उत्पन्न होती है, जैसे एच I V और एड्स, क्योंकि वो कई लोग इंजेक्शन से भी नशा लेते हैं तो एक दूसरे के इंजेक्शन का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। कुछ गलत नशे की वजह से वो कुछ गलत तरीके का भी कार्य करते हैं, गलत तरीके वो कार्य करते हैं, तो इससे क्या होता है, इस तरह की बीमारी भी उनको लगती है। शारीरिक तथा मानसिक स्वास्थ्य पर भी उनका सीधा प्रभाव पड़ता है, क्योंकि देखो नशे की लत तो क्या करेगा, शारीरिक प्रभाव भी डालेगा और मानसिक स्वास्थ्य पर भी प्रभाव डालेगा। इलाज द्वारा लोगों को इस लत से लड़ने में सहायता मिलती है, लेकिन नशे की लत की रोकथाम ही एक उत्तम विधि है। परिवार, स्कूल, कॉलेज, समुदाय तथा मीडिया का सहयोग इस लत से लड़ने का बेहतर विधियों के विकास में सहायक है। अगर आपसे पूछा जाए कि नशे की लत से जो है छुटकारा पाने के लिए समाज में क्या क्या कार्य किया जा सकता है, तो एक परिवार है, स्कूल है, कॉलेज है, समुदाय है तथा मीडिया का सहयोग हम ले सकते हैं, ठीक है। <clears throat> ये बेहतर विधि है। प्रसिद्ध व्यक्तित्व या लोकप्रिय व्यक्ति और प्रभावशाली युवक प्रभावशाली युवक नशा विरोधी अभियानों में भाग लेकर जागरूकता पैदा कर सकते हैं। कोई प्रतिभा, जैसे कि कोई प्रभावशाली व्यक्ति है, प्रसिद्ध व्यक्ति है, ठीक है, कुछ प्रतिभाशाली युवक है, कुछ नशा विरोधी जो अभियान चलाते हैं, वो सभी लोग लोगों को जागरूक करके नशे की लत से दूर उनको कर सकते हैं। अगला है दहेज। तो ये भी एक कारण है हमारे समाज में कुरीति का, ठीक है। दहेज जो शादी के समय लड़की के परिवार वालों द्वारा नगद, उपहार, संपत्ति और सामग्री के रूप में दूल्हे पक्ष को दिया जाता है, जो जीवन भर उपहार के रूप में चलता रहता है। दहेज पहले शादी के खर्चे में सहायता करने के रूप में दिया जाता है। तो देखो, दहेज पहले क्या है, शादी के खर्च में सहायता करने के रूप में दिया जाता है, लेकिन अब इसे लड़की के बोझ के भुगतान के रूप में दूल्हे के परिवार को दिया जाता है। इसी पहलू के कारण परिवार में एक लड़की के जन्म को खर्चे या बोझ के रूप में माना जाता है। तो देखो, दहेज प्रथा इतनी बढ़ गई है कि देखो पहले तो दहेज जो है वो शादी के खर्च में सहायता के रूप में दिया जाता था, लेकिन अब इसे क्या है, लड़की के लड़की के बोझ के भुगतान के रूप में दूल्हे के परिवार को दिया जाता है। यानी कि लड़की को दे रहे हो तो उसके साथ कुछ ना कुछ उसके साथ उपहार है, कुछ दहेज है उनको दोगे, कुछ सामग्री लड़की के साथ आप उनको दोगे, है ना, ठीक है, कुछ पैसे वगैरह दोगे, तो इस तरह से एक तरह से बोझ बन गया है। तो आज जब लड़की की लड़की का जन्म होता है तो जो माता पिता है वो पहले से बोझिल हो जाते हैं, अपने आप को दबाव में महसूस करते हैं, तो खर्चा बोझ के रूप में उसको मानते हैं। और यदि परिवार गरीब हो तो यह दबाव और भी बढ़ जाता है। दहेज लेने व देने के कई कारण हैं। माता पिता द्वारा लड़की अपनी लड़की के लिए चिंता, एक अच्छा या सुखी जीवन प्रदान करने की कामना ही उन्हें अधिक से अधिक दहेज का भुगतान करने पर मजबूर करती है। माता पिता क्या चाहते हैं कि उनकी जो बेटी है, है ना, उनकी जो लड़की है वो अच्छा जीवन याप यापन करे, है ना, अच्छी जीवन सुखी जीवन वो जिए, उनके किसी भी चीज़ की वस्तु की कमी ना आए, तो वो ज़्यादा से ज़्यादा वस्तु उसको देना चाहते हैं, है ना। तो इसी कामना के साथ वो क्या होता है, क्या होता है कि दहेज देने देने या दहेज के लिए उनको ज़्यादा मजबूर होना पड़ता है। दहेज का भुगतान करने के लिए उच्च ब्याज दरों पर पैसा उधार लेने के कारण परिवार कर्ज के बोझ के नीचे भी दब जाता है। अब दहेज देने के कारण, अब तो दहेज देने के कारण क्या होता है, जो परिवार होता है, गरीब परिवार होता है, वो और ज़्यादा बोझ, कुछ पैसे लेता है, उधार लेता है, ब्याज पर लेता है, जिसकी वजह से वो जो है बोझ के नीचे दब जाता है। देखो, देखा जाए तो ये जो दहेज है ना, है ना, इसको तो अब सामाजिक कुरीति के रूप में सामने आने लगा है, लेकिन वैसे ये श्रीधन होता था। अगर हम इतिहास को उठा के देखें, ठीक है, तो ये किस रूप में दिया जाता था, श्रीधन के रूप में दिया जाता था। यानी कि सिर्फ लड़की के लिए कुछ छोटी मोटी चीज़ें माता अपने माता पिता अपनी इच्छा से देते थे, जिससे कि वो अपना जीवन यापन अच्छे से चला सके। जब वो नए घर में जाए तो उसको जल्दी से कुछ चीज़ की कमी ना हो, है ना। कई बार थोड़ा झिझक होती है, तो कुछ ऐसी चीज़ जो उसकी वा, वास्तव में उसकी ज़रूरत की चीज़ है, है ना, जैसे कुछ कुछ बर्तन दे दिए, कुछ उसके एक दो जोड़ी पहनने के कपड़े दे दिए ना, तो इस तरह से पहले दिया जाता था, जो श्रीधन कहलाता था। श्री यानी सिर्फ उस उस लड़की का ही वो धन कहलाता था, है ना। लेकिन धीरे धीरे कुरीति के रूप में उभर कर सामने आने लगी। अब जो लड़के वाले डिमांड करने लगे कि नहीं, हमें तो इतना चीज़ चाहिए, ठीक है, इतना हमें दहेज चाहिए, हमें ये गाड़ी चाहिए, हमें ये, ठीक है, हमें ये इतने रुपए चाहिए, है ना। तो ये फिर कुरीति के रूप में सामने आने लगा, क्योंकि वो है तो क्या श्रीधन है, वो जो भी कुछ दिया जाता है वो लड़की का ही होता है, लेकिन फिर वो बुराई के रूप में सामने आने लगी। धीरे धीरे समाज की प्रकृति बदली, ठीक है। तो अब फिर क्या कहते हैं माता पिता कि चलो देना है, शादी करनी है तो हम उधार लेके भी अपनी बच्ची को अच्छा दे, लेकिन फिर फिर भी उसके बावजूद भी उसकी डिमांड उनकी ज़्यादा ज़्यादा बढ़ती जाती है। तो साथ उसकी वजह से महिलाओं के ऊपर भी कई अपराध होते हैं। तो एक अपराध दूसरे अपराध को क्या करता है, जन्म भी दे रहा होता है। तो एक दहेज को क्या कह सकते हैं हम, सामाजिक कुरीति भी कह सकते हैं। दहेज एक सामाजिक प्रथा बन चुका है। आज दहेज क्या है, समाज के लिए एक प्रथा बन गया, यानी एक तरी एक रीति रीति बन गई है कि नहीं सबको ही देना ही पड़ेगा, है ना। तो ये प्रथा बन चुका है जो पीढ़ी दर पीढ़ी चलता ही आ रहा है। इस प्रकार की प्रथा बदलाव बहुत बदलना बहुत कठिन होता है। तो इस प्रकार की प्रथा को बदलना क्या है, थोड़ा कठिन है, बहुत कठिन है, लेकिन नामुमकिन तो बिल्कुल नहीं है, ठीक है। इस प्रकार की प्रथा युवा लड़कियों को बड़े जोखिम में डाल देती है। देखो, जो युवा लड़कियाँ होती है, जो जवान लड़कियाँ जो शादी करके जाएगी, अगर उनको अच्छे से दहेज नहीं दिया गया तो उसको क्या करती है, वो उसको दबाव में डाल देती है, या उनके साथ में कुछ ना कुछ जो है अपराध होता है। क्योंकि जो लड़की अपने पति के घर कम दहेज लेकर आ जाती है, वह पति के परिवार की दया पर रहती है, उसके साथ बुरा व्यवहार किया जाता है, ठीक है। जब कम दहेज लेके जाती है तो उस लड़की के साथ वो अपने पति के परिवार की दया पर निर्भर रहती है, उसके साथ बुरा व्यवहार किया जाता है, उसे प्रताड़ित भी किया जाता है, सताया जाता है और उससे हिंसा तक की जाती है। यह बहुत दुख की बात है कि आज दहेज प्रतिषेध प्रतिषेध अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ के होते हुए भी दहेज हत्याएं होती है, लेकिन ये कानून इस सामाजिक बुराई के उन्मूलन में कोई सहायता नहीं कर पा रहा है। प्रभावी क्रियान्वयन समाज के सहयोग द्वारा एवं सक्रियता से इस बुराई के उन्मूलन में सहायता ली जा सकती है। देखो, कानून बना हुआ है दहेज प्रतिषेध यानी दहेज निरोधक अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ ये बना हुआ है, ठीक है, लेकिन फिर भी ये कानून कुछ सहायता नहीं कर पा रहा है। क्यों नहीं कर पा रहा है? देखिए, लोग जागरूक हो गए तभी तो कानून सहायता करेगा, ठीक है। कानून तो सरकार ने बना दिया, लेकिन वो कब कब सक्रिय होगा, जब लोग उसके अंदर सहायता करेंगे, है ना। जब इस तरह की प्रताड़नाएं होती है या दहेज लेने देने वालों के प्रति, है ना, आप जाके उसकी शिकायत कर सकते हो, लेकिन कोई करता ही नहीं है।
तो इससे क्या होता है कि वो अपराध ज़्यादा बढ़ते ही जाता है। तो प्रभावी क्रियान्वयन है, समाज का सहयोग, समाज का सहयोग भी इस कानून को लागू करने में जरूरी है एवं सक्रियता से इस बुराई के उन्मूलन में सहायता ली जा सकती है। लड़के लड़कियां के को शिक्षित किया जाए, एक दूसरे का सम्मान करना सिखाया जाए तथा दहेज न लेने की सीख, यह कुछ अन्य विधियां है जिससे इस सामाजिक बुराई को समाप्त किया जा सकता है। अगला है बीच में स्कूल छोड़े छोड़ने वाले बच्चे, ठहराव और अपव्यय। अब देखो बीच में स्कूल छोड़ने वाले बच्चे हैं, उनका ठहराव और उनका अपव्यय क्यों हो रहा है वो हम देखेंगे इस पॉइंट में। शिक्षा का अधिकार एक मौलिक शिक्षा अधिकार है। देखो शिक्षा का अधिकार क्या है, एक मौलिक अधिकार। तब भी ये तब भी हम ये पाते हैं कि बच्चे एक बार तभी भी हम ये पाते हैं कि बच्चों का एक विद्यालय में नामांकन के पश्चात भी विद्यालय छोड़ देते हैं। देखो बच्चों को जो शिक्षा है वो बच्चों का मौलिक अधिकार है, है ना। संविधान में भी बच्चों का मौलिक अधिकार दिया हुआ कि शिक्षा बच्चों का मौलिक अधिकार है, लेकिन तब भी हम पाते हैं कि बच्चे एक बार विद्यालय से में एक बार विद्यालय में नामांकन के पश्चात भी विद्यालय छोड़ देते हैं, विद्यालय में उनका एडमिशन हो गया उसके बावजूद भी वो क्या करते हैं, विद्यालय को छोड़ देते हैं। बच्चों द्वारा विद्यालय छोड़ने की दर को कम को हम देखो विद्यालय बच्चों द्वारा विद्यालय को छोड़ने की दर को हम विद्यालय में नामांकन के पश्चात विद्यालय जाना छोड़ देने वाले बच्चों के अनुपात के रूप में परिभाषित कर सकते हैं। तीस प्रतिशत बच्चे विद्यालय में पाँच वर्ष पूर्व करने से पूर्व पूर्व और पचास प्रतिशत प्रतिशत आठ वर्ष पूरा करने से पूर्व ही विद्यालय छोड़ देते हैं। देखो तीस प्रतिशत बच्चे तो क्या है विद्यालय में पाँच वर्ष पूरा करने से पूरे, यानी कि पाँचवीं तक पहली क्लास में एडमिशन लेता है तो पाँचवीं क्लास पूरी करने से पहले ही तीस प्रतिशत बच्चे, यानी सौ में से तीस बच्चे तो स्कूल छोड़ देते हैं और पचास प्रतिशत यानी सौ में से माने तो पचास बच्चे तो आठवीं क्लास पूरी करने से पहले क्या कर देते हैं, स्कूल छोड़ देते हैं। ठहराव और अपव्यय शिक्षा की अव्यवस्था में दो महत्वपूर्ण अवधारणाएं हैं। शिक्षा किसी भी व्यक्ति के विकास और समाज के प्रति उसके प्रभावी योगदान दोनों के लिए आवश्यक है। जब किसी व्यक्ति द्वारा प्राप्त शिक्षा उसे कम या किसी प्रकार में सहायता न दे तो उसे अपव्यय कहते हैं। अपव्यय यानी कि जब बच्चा कोई शिक्षा कोई व्यक्ति शिक्षा प्राप्त कर रहा है लेकिन वो शिक्षा उसको किसी प्रकार से सहायता नहीं कर पा रही है तो वो किसी उसे क्या कहते हैं, अपव्यय कहते हैं। विकासशील बच्चे के लिए आवश्यक है कि वे शिक्षा द्वारा प्राप्त ज्ञान का प्रयोग करें। जो भी विकासशील बच्चे हैं उसके लिए क्या आवश्यक है कि जो भी उन्होंने शिक्षा प्राप्त की उस शिक्षा द्वारा ज्ञान का प्रयोग भी वो करें, अपने जीवन में उस ज्ञान को उतारे भी, अन्यथा यह संसाधनों का अपव्यय है। अन्यथा वो क्या है, संसाधनों का अपव्यय। इसके अतिरिक्त शिक्षा प्रणाली मांग और पूर्ति के तालमेल रखे और विभिन्न शैक्षणिक क्षेत्रों की कार्यात्मक सामग्री एवं पाठ्यक्रम में आवश्यकता के अनुरूप परिवर्तन करते रहना चाहिए। यदि ऐसा नहीं होता है तो शिक्षा में ठहराव आ जाता है। और साथ में पाठ्यक्रम में अनावर अनुरूप रूप से क्या होना चाहिए, परिवर्तन भी करते रहना चाहिए, कुछ नए नए उसमें जोड़ते रहना चाहिए, वरना शिक्षा में क्या जाता है, ठहराव आ जाता है। आप देखते हैं कि हर पाँच छः साल बाद में पाठ्यक्रम में क्या होता है, बदलाव होता है। इस प्रकार प्राथमिक विद्यालय स्तर के छात्र स्कूल में दाखिला लेते हैं और कुछ वर्षों बाद स्कूल छोड़ देते हैं। यह आवश्यक है कि बच्चे को स्कूल में वापस दाखिला कराया जाए।
वह उसकी शिक्षा पूरी करवाई जाए। अक्सर बच्चे असंतोषजनक प्रगति के कारण एक ही कक्षा में रह जाते हैं, जो स्कूल में आगे बढ़ने के लिए उन्हें हतोत्साहित करती है। कुछ बच्चे असंतोषजनक प्रगति देते हैं नहीं, वो अच्छे से पढ़ नहीं पाते या अच्छे से वो उनके एग्जाम अच्छे से क्लियर नहीं हो पाती है, वो फेल हो जाते हैं, तो उसकी वजह से उनमें असंतोष उत्पन्न होता है और वो क्या करते हैं, डीमोटिव हो जाते हैं, हतोत्साहित हो जाते हैं और स्कूल को छोड़ देते हैं। अगला पॉइंट है, चलो आगे है कि बीच में ही स्कूल छोड़ने, ठहराव और अपव्यय के विभिन्न कारण हैं। इन कारणों को साम, सामाजिक, आर्थिक, वैज्ञानिक और शैक्षणिक तीन श्रेणियों में बांटा जा सकता है। आसपास के क्षेत्रों में स्कूल की अनुपलब्धता, माता पिता में शिक्षा की आवश्यकता को लेकर जागरूकता की कमी, गरीबी, शैक्षिक वातावरण का अभाव, परीक्षा में विफलता तथा आर्थिक कारणों से बच्चों का काम करना स्कूल छोड़ने के प्रमुख कारण है। तो ये स्कूल छोड़ने के कारण क्या है, स्कूल की अनुपलब्धता, या तो उस क्षेत्र में स्कूल उपलब्ध नहीं है या बहुत दूर है, माता पिता की शिक्षा की आवश्यकता को लेकर जागरूकता की कमी, माता पिता जो है शिक्षा को लेकर जागरूक ही नहीं है, वो बच्चों को पढ़ाना नहीं चाहते, शिक्षा का महत्व समझते ही नहीं है, है ना। गरीबी भी है, साथ में शैक्षिक वातावरण का अभाव है, परीक्षा में विफल होना, परीक्षा में फेल हो गए, आर्थिक कुछ कारण, उनके पास माता पिता के पास पैसे नहीं है कि अपने बच्चों को पढ़ा पाए, ठीक है। या फिर बच्चों का आर्थिक कारण ये भी हो सकता है कि देखो आजकल सरकारी स्कूलों में तो बच्चे एक जो पढ़ाई क्या फ्री है, सरकारी स्कूल में तो कोई पैसे लगते ही नहीं है, किताबें फ्री मिल रही है बच्चों को, ड्रेस फ्री मिल रही है उनको, मिड डे मील मिल रहा है, कई तरह के उनके लिए योजनाएँ स्कूलों में चलाई गई है, ठीक है। लेकिन माता पिता की आर्थिक स्थिति कमजोर है तो छोटे छोटे बच्चों को क्या करते हैं, है ना, काम पे लगा लेते हैं ताकि वो कुछ तो कमा के लाएंगे, ठीक है। इस वजह से भी बच्चे की जो है स्कूल छोड़ने का कारण होता है। इसके अतिरिक्त स्कूल शिक्षा, स्कूली शिक्षा प्रणाली की प्रभावी प्रक्रिया व नियमों का कम समर्थन, बच्चों की आवश्यकता के प्रतिकूल पाठ्यक्रम, शिक्षा की गुणवत्ता में कमी एवं स्कूलों के खराब उपकरण जैसे कई कारण हैं जो बीच में ही बच्चों को स्कूल छोड़ने के कारण बनते हैं। तो प्रतिकूल पाठ्यक्रम भी सही सीख ठीक नहीं होता है, शिक्षा की गुणवत्ता में कमी है, ठीक है, स्कूलों में खराब उपकरण है, स्कूलों की व्यवस्था ठीक नहीं है, जिसकी वजह से भी बच्चे स्कूल जाने जाते नहीं है या फिर छोड़ देते हैं। सरकार द्वारा बीच में स्कूल छोड़ देने वाले बच्चों की दर को कम करने के लिए राष्ट्रीय साक्षरता मिशन, सर्व शिक्षा अभियान तथा मिड डे मील जैसे कई सरकारी कार्यक्रम चलाए गए हैं। भारतवर्ष के केरल राज्य में उच्चतम साक्षरता दर है। देखो भारत में सिर्फ एक केरल राज्य ही ऐसा है जहाँ पर सभी लोग पढ़े लिखे मिलेंगे, उच्चतम साक्षरता स्तर मिलेगा। और अन्य राज्यों द्वारा भी स्कूल छोड़ने वाले बच्चों की दर में कमी लाने के लिए अच्छे प्रयास किए जा रहे हैं। उपयुक्त सामाजिक समस्याएं जीवन के विभिन्न पहलुओं का उल्लेख करती है। आपने देखा होगा कि किस प्रकार ये समस्याएं एक दूसरे से संबंधित है और एक दूसरे को प्रभावित भी करती है। फिर भी इन समस्याओं का समाधान आसान नहीं है। सभी प्रकार की सहायता से ही इन समस्याओं का समाधान हो सकता है। मनोवैज्ञानिक द्वारा मानव व्यवहार को समझना नजर नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। देखो मनोवैज्ञानिक द्वारा मानव व्यवहार को समझना नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। अभिवृत्तियों, भावनाओं और व्यवहारों के प्रतिमान में संशोधन महत्वपूर्ण है। इन परिवर्तनों को लाने में मनोवैज्ञानिक अन्य सामाजिक मनोवैज्ञानिकों के साथ मिलकर योजना प्रदान कर सकते हैं।
तो इस तरह से इसी पाठ के बारे में बता रखा है, यानी किस तरह से जो शिक्षा है की कमी हमारे देश में होती जा रही है, किस तरह से सामाजिक स्थिति लोगों की कमज़ोर है, जिसकी वजह से कई तरीके के प्रभाव समाज में पड़ रहे हैं। अब ये कुछ खालिस्तान वाले प्रश्न दे रखे हैं कि खालिस्तान दिशा में पुरुष और महिला लिंग अनुपात प्रतिकूल है, तो महिलाएं, देखो महिलाओं की दिशा में अगर हम देखें तो पुरुषों में और महिलाओं में लिंग का अनुपात प्रतिकूल, यानी महिलाओं की तुलना पुरुषों की तुलना में महिलाएं क्या है, कम है। दो महिला नेता जो राष्ट्रीय स्तर पर नेता के रूप में उभरी है, कौन है वो, उनके बारे में बताना, एक तो सरोजिनी नायडू और दूसरी है इंदिरा गांधी। नशीली दवाओं की लत एक पुरानी समस्या है जिसमें किसी व्यक्ति द्वारा क्या किया जाता है, विद्यालय छोड़ देना, ठीक है, विद्यालय छोड़ देता है और सम्मिलित है तो विद्यालय छोड़ना आदि कार्य इसमें किए जाते हैं। बच्चे नशे की लत की वजह से विद्यालय छोड़ देते हैं, है ना, समय पर स्कूल नहीं जाते। चौथा पॉइंट है, उन छात्रों को संदर्भित करता है जो शुरू में प्रवेश लेने के कुछ वर्षों बाद स्कूल छोड़ देता है। तो क्या देखो इसके बारे में हम कह सकते हैं, देखो इसके आंसर पे दोबारा चर्चा करते हैं। <clears throat> देखो पहला प्रश्न है, दिशा में पुरुष और महिला लिंग अनुपात कौन सा है? तो देखो महिलाएं जो है, महिलाओं की दिशा में पुरुष और महिला लिंग अनुपात प्रतिकूल है। दो महि, ये दो महिला नेताओं और राष्ट्रीय स्तर पर नेताओं के रूप में उभरी, तो एक तो कौन सी होगी, सरोजिनी नायडू है, दूसरी जो है इंदिरा गांधी हो सकता है। तीसरा है, नशीले दवाओं की लत एक पुरानी समस्या है जिसमें व्यक्ति, किसी व्यक्ति द्वारा क्या किया जाता है, तो बाध्यकारी जो है, बाध्यकारी दवा का सेवन है ना, निर्भरता और सम्मिलित है। अगला है, उन छात्रों को संदर्भित करता है जो स्कूल में प्रवेश लेने के कुछ वर्षों बाद स्कूल छोड़ देते थे। कौन से छात्रों को जो है संदर्भित करता है, विद्यालय छोड़ देना, है ना, विद्यालय छोड़ देना उन छात्रों को संदर्भित करता है जो शुरू में तो प्रवेश लेते हैं और कुछ वर्षों के बाद में स्कूल छोड़ देते हैं। प्रश्न संख्या पाँच है, आरंभ में छात्र विद्यालय से जुड़ते हैं और कुछ वर्ष पश्चात स्कूल छोड़ देते हैं, इसके कारण बच्चे की शिक्षा पर खर्च हुए संसाधनों की क्या होती है, बर्बादी होती है। तो इस तरह से आपको इसका आंसर लिखना है। अब ये आपने क्या सीखा, गरीबी असमानता का परिणाम है, इसे व्यक्तिनिष्ठ एवं वस्तुनिष्ठ में परिभाषित किया जा सकता है। अभाव का तात्पर्य साधारण लोगों को उपलब्ध सुविधाओं और सुअवसरों से वंचित होना है। कुपोषण, सामाजिकरण, प्रतिमान, व्यक्तित्व विकास, अभिप्रेरणात्मक परिणाम और मानसिक स्वास्थ्य गरीबी के कारण के परिणाम है। तो अगर पूछा जाए गरीबी के कारण के क्या परिणाम है तो आप यहाँ से बता सकते हो। अगला है, मनोवैज्ञानिक हस्तक्षेप का उद्देश्य व्यक्तित्व को संज्ञान, ज्ञानात्मक, व्यवहारात्मक और अभिप्रेरणात्मक कौशलों के निर्माण का प्रशिक्षण देना है। नशीली दवाओं की लत और दहेज देना आदि सामाजिक समस्याएं हैं। शैक्षिक ढांचे में स्कूल छोड़ने वाले बच्चों की दर अधिक है। ठहराव और अपव्यय स्कूल छोड़ देने वाले बच्चों से संबंधित है। बच्चों की स्कूल छोड़ने, ठहराव और अपव्यय के अनेक कारण हैं, जैसे कि सामाजिक आर्थिक कारण है, मनोवैज्ञानिक है और शैक्षिक कारण, ये आदि है। अब इसे कुछ प्रश्न दे रखे हैं, वो प्रश्न को आप कीजिएगा, ठीक है। तो उम्मीद है कि आप वीडियो आपको पसंद आया होगा और पाठ भी आपको समझ में आ गया होगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।